Hello friends, welcome to Mamta Mishra and cooking. आज हम आपको रिच ग्रेवी के साथ शाही दम आलू बताने वाले हैं, जो बंगाली शादियों में बहुत प्रचलित है। वैसे ये पंजाबी dum aloo, Kashmiri dum aloo, हैदराबादी दम आलू के नाम से भी जाना जाता है। बस थोड़े-थोड़े फ्लेवर अलग-अलग रहते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं शाही दम आलू मेरे तरीके से बनाना।
और इसे भी हमने स्लो आंच पर ही भूना है। अब देखिए ये मसाला हमारा खुद ही तेल छोड़ रहा है, बस हमारा ये मसाला भून के हो गया है। अब हम लोग इसको बंद कर देंगे और ठंडा होने के लिए 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे। 10 मिनट के बाद ही इसका हम पेस्ट बनाएंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम एक और पेस्ट बना करके रेडी करेंगे और इसके लिए हम दो चम्मच दही लेंगे। दही भी ले सकते हैं और नहीं तो उसके जगह छाछ भी ले सकते हैं। अगर छाछ ले रहे हैं तो थोड़ा ज़्यादा अमाउंट में लीजिएगा। और इसमें हम एक चम्मच के करीब धनिया ऐड करें, धनिया पाउडर, और हाफ टेबल स्पून के करीब हम गरम मसाला ऐड करेंगे। और साथ में हम इसमें सौंफ का पाउडर जो होता है ना, वो भी हम ऐड करेंगे। वो भी मैं एक चम्मच के करीब ही ऐड करूँगी। इन सबको आपस में अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी। चम्मच के मदद से आप इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लीजिएगा और फिर इसको हम साइड में रख देंगे। जब भी हम इसका यूज करना होगा मैं तब बताऊँगी। और ये अभी तक मेरा मसाला जो हम लोगों ने भून के तैयार किया है ना, वो भी रेडी हो गया होगा। तो अब उसको हमने मिक्सी के जार में डाल करके एक बारीक पेस्ट बना लेंगे, पीस करके तैयार करेंगे। ये देखिए ऐसा बारीक पेस्ट हमें बना करके रेडी करना है। अब वापस से उसी कढ़ाई में हम तेल डालेंगे, ज़्यादा नहीं, दो से तीन चम्मच हम तेल, सरसों का तेल वापस से डाल रहे हैं। अब इस जब तेल थोड़ा गर्म हो जाए ना, तो इसमें हम एक चुटकी के बराबर हींग इसमें ऐड करेंगे और साथ में हम जीरा, साबुत जीरा ऐड करेंगे, वो भी एक चम्मच के करीब ही मैंने ऐड किया है। और जब ये दोनों तड़कने लगे ना, तो इसमें हम साबुत गरम मसाला डालेंगे। गरम मसाला में रहेगा छोटी इलायची एक, बड़ी इलायची एक, काली मिर्च सात से आठ, लौंग तीन चार और दालचीनी का छोटा सा टुकड़ा। इन सबको हम तेल में डाल देंगे और थोड़े से तेज पत्ते के भी टुकड़े हम डाल देंगे, थोड़ा तोड़ के। और सबको हम थोड़ा सा अच्छी तरह से एक से दो मिनट तक पकने देंगे। और फिर इसमें हमने जो पीस करके मसाला तैयार किया था ना, वो मसाला डाल देंगे। पूरा का पूरा मसाला डाल दीजिए और इसको अच्छी तरह से अभी पाँच से छः मिनट तक आपको भूनना है, जिससे मसाला काफ़ी अच्छी तरह से भून जाए। अगर आपको हमारी वीडियो, हमारा चैनल पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए और पास के बेल आइकन पे प्रेस कर दीजिए, जिससे न्यू नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे हमारे चैनल से रिलेटेड। और फ्रेंड्स कमेंट्स भी किया कीजिए। अब इसमें हम थोड़ा सा हल्दी भी ऐड कर देंगे जब तक मसाला हमारा भून रहा है। और दो बड़े चम्मच हमने इसमें लाल मिर्च डाला है। अगर आप तीखा कम खाना पसंद करते हैं तो लाल मिर्च कम भी डाल सकते हैं। और सबको हम फिर वापस से भूनते रहेंगे। और हाँ, आँच स्लो ही रहेगा, भूनने के दौरान आँच स्लो ही रहेगा। और मसाला इतना अच्छे तरह से भूनना है कि इसमें से तेल छोड़ने लग जाए।
तो ये देखिए, अब मैं थोड़ी देर कवर करके भी मसाले को भूनूंगी, ज़्यादा नहीं, दो तीन मिनट तक। ये देखिए, आपको दिख रहा होगा चारों तरफ तेल निकल रहा है सब मसाले के। जो पेस्ट हमने बना करके रखा था ना, दही के साथ सारा मिला करके मसाले वगैरह, वो मैं पेस्ट इसमें से इसमें डाल दूँगी और सबको एक बार अच्छी तरह से वापस से मैं चला लूँगी। और एक बार चलाने के बाद एक या दो मिनट के बाद ही हम इसमें मलाई डालेंगे। जो दूध में मलाई पड़ती है ना, वो मलाई को अच्छी तरह से फेंट करके फिर मैं इसमें डाली हूँ। मलाई से ही तो इसका बहुत अच्छा टेक्सचर आ जाएगा। और शाही तो इसीलिए कहते हैं क्योंकि मलाई पड़ रहा है, काजू पड़ रहा है, तो शाही तो है ही ना सब्जी। और अब हम लोग इसमें अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दिया है। अब जो हमने आलू बॉयल करके रखा था वो आलू हम इसमें डाल दिए हैं और डा, डाल करके इसको भी आलू के साथ भी मसाले को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। और इसको अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद अब हम लोग इसमें पानी ऐड करेंगे। अब हम लोग इसमें पानी डाल रहे हैं। इसी कटोरी से नाप करके मैंने डेढ़ कटोरी के लगभग पानी डाला है। इस कटोरी में मेरे को लगता है कि ढाई सौ ग्राम के करीब पानी आता होगा, तो तीन सौ से समझ लीजिए कि तीन सौ ग्राम के करीब मैंने पानी इसमें ऐड किया है। और अब देखिए ये अच्छी तरह से खौलने लगा है। अब हमारा मेन काम स्टार्ट होगा। आलू को दम कैसे क्यों बोलते हैं और दम कैसे लगाते हैं वो प्रोसेस। तो इसके लिए मैंने फॉल पेपर लिया है और इससे अच्छी तरह से कढ़ाई को कवर कर दिया है। पूरी अच्छी तरह से कवर कर दीजिएगा जिससे बिल्कुल हवा या कुछ भी पास ना हो और ना अंदर का जो स्टीम है वो बाहर निकल पाए। अच्छी तरह से अगर आपको ज़रूरत पड़े तो एक फॉल पेपर से नहीं हो रहा है तो दो लगा लीजिएगा, मतलब कि पूरी तरह से कढ़ाई को कवर करना है। और देखिए ये कवर हो गया। अब इसके ऊपर हम जो कढ़ाई का ढक्कन है वो लगा दिए हैं। और ये देखिए ये इसमें छेद है ना कढ़ाई के ढक्कन में, वहाँ से स्टीम पास होता है। तो इस तरह से आप कवर कर देंगे तो बिल्कुल भी स्टीम पास नहीं होगा। अब आप एक तवा रख लीजिए और आंच को स्लो कर दीजिए और उसके ऊपर ये कढ़ाई रख दीजिए और स्लो आंच पे टाइम देख करके घड़ी में पंद्रह मिनट तक इसको ऐसे ही पकने दीजिए। यही एक स्पेशल ट्रिक और टिप्स होता है जिस जिसके वजह से सब्जियां और अच्छी बन जाती हैं, बहुत ही टेस्टी बनती हैं। तो ये आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। इस तरह से आप करके देखिए, बहुत ही टेस्टी बनती है सब्जियां। और ये देखिए मैं पूरा चेक कर ले रही हूँ कि कहीं से भी स्टीम निकल तो नहीं रहा है ना। बस अब हम लोग पंद्रह मिनट के बाद देखते हैं। पंद्रह मिनट हो गया है। अब मैं आँच को बंद कर दूंगी और वापस दो मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ दूंगी। दो मिनट में सारे स्टीम अंदर चले जाएंगे और बहुत ही टेस्टी। देखिए मैंने अब ढक्कन दो मिनट के बाद हटा के देख रही हूँ, कहीं से कोई स्टीम नहीं आ रहा है, मतलब कि कहीं से पास ही नहीं हो रहा था स्टीम। अब मैं ये कवर हटा रही हूँ, देखिए कितने सारे स्टीम आपको दिख रहे होंगे कि निकल रहा है। तो बस अब हमारा सब्जी बन करके बिल्कुल रेडी हो गया है।
ये देखिए मैंने आँच बंद कर दिया है, गैस बंद कर दिया है, इसके बावजूद भी इस पर कैसे बॉइलिंग आ रहा है और कलर देखिए कितना बढ़िया लग रहा है। तो बस ऐसे ही आप दम आलू अपने घर पे बनाइए और सर्व भी कीजिए, सबको खिलाइए, बहुत ही टेस्टी होता है। रेसिपी बहुत ही आसान है, बस आप स्टार्ट तो कीजिए कि इस तरह से आप आलू को चेक कर लीजिएगा, आलू एकदम स्मूथली कट जाना चाहिए। ये देखिए कितने आराम से कट रहा है। मैं और पास से आपको दिखाती हूँ कि आलू कैसे कितना पका हुआ है। ये देखिए हाथ से हल्का सा प्रेस करेंगे, ये देखिए हल्का सा ही प्रेस करने पे ये दब जा रहा है। गरम है ना, लेकिन फिर भी दब जा रहा है। और इसमें अब बस और किसी चीज़ की कमी नहीं है, सिर्फ थोड़ी सी धनिया पत्ती इसमें स्प्रिंकल करने की ज़रूरत है। तो ये थोड़ा सा धनिया पत्ती मैंने इस पर स्प्रिंकल कर दिया है और आप इसको सर्व कीजिए। बहुत ही टेस्टी रेसिपी है, आप अपने घर पे इसको ज़रूर बनाइए और इसको रोटी के साथ भी खा सकते हैं, नान के साथ भी खा सकते हैं। बंगाली शादियों में तो ये मस्ट रेसिपी है, बनता ही बनता है उनके यहाँ। तो ये इस बार आप अपने घर पे ही बना लीजिए। एक आलू मैं आपको पास से भी दिखा रही हूँ, इसका टेक्सचर कलर सब देखिए आप कितना मस्त बना हुआ है। इसी के साथ ही ये वीडियो मैं यहीं पे ख़त्म करती हूँ। आप सबों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.